आज हम कक्षा ग्यारह, जीव विज्ञान अध्याय दो, जीव जगत का वर्गीकरण में माइकोप्लाज्मा, जगत प्रोटिस्टा, क्राइसोफाइटा, डायनोफ्लैजिलेट, यूग्लीनाॅइड, अवपंक कवक मीन्स स्लाइम मोल्ड और प्रोटोजोआ के बारे में अध्ययन करेंगे। अब देखिए माइकोप्लाज्मा, तो माइकोप्लाज्मा क्या चीज़ है? माइकोप्लाज्मा जीव जगत के सबसे सूक्ष्म जीव हैं। जहाँ कहाँ पाए जाते हैं? ये सड़े गले पदार्थों पर पाए जाते हैं और उसको अपघटित करते हैं। तो माइकोप्लाज्मा वे जीवधारी हैं जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। ये सबसे छोटी कोशिकाएं हैं और इनका आकार बदलता रहता है। क्योंकि इनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती इसलिए इनका आकार निश्चित नहीं होता, आकार बदलता रहता है। यह कहाँ पाए जाते हैं? यह सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर पाए जाते हैं और उनका क्या करते हैं? अपघटन करते हैं। इन्हें P P L O pleuropneumonia like organism, क्या कहते हैं इन्हें? P P L O pleuropneumonia like organism भी कहते हैं। ये क्या है? प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं। और मोनेरा किसमें पाए जाते हैं? किंगडम मोनेरा में। आगे है जगत प्रोटिस्टा, kingdom Protista, P R O T I S T A. तो प्रोटिस्टा किंगडम में एक कोशिकी यूकैरियोटिक, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को रखा गया है। मीन्स जगत प्रोटिस्टा, किंगडम प्रोटिस्टा में एक कोशिकी और यूकैरियोटिक जीवधारियों को रखा गया है। जगत प्रोटिस्टा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हैकल नामक वैज्ञानिक ने अठारह में किया था। कौन? प्रोटिस्टा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हैकल नामक वैज्ञानिक ने अठारह में किया था। इसका जो करेक्टर है वो क्या है? लक्षण। तो लक्षण क्या चीज़ है? पहला लक्षण क्या है कि जो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं वे एक कोशिकी यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक कोशिका से बने होते हैं। अब कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक। क्या होते हैं? प्रोकैरियोटिक में किंगडम मोनेरा आता है और यूकैरियोटिक में प्रोटिस्टा और बाकी सारे जीव। नंबर दो, इनकी कोशिका में वास्तविक केंद्रक ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है। तीसरा है, कोशिका द्रव्य में झिल्ली से घिरे कोशिकांग, अर्थात जो क्या होते हैं, मेम्ब्रेनस ऑर्गेनल्स होते हैं, जो झिल्ली से घिरे रहते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गाल्जी का, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सब पाया जाता है। कोशिका भित्ति युक्त प्रोटिस्टा को यहाँ ध्यान दीजिए, चौथा, कोशिका भित्ति सेलवाल युक्त प्रोटिस्टा की कोशिका भित्ति प्राय किसकी बनी होती है? सेलोज की बनी होती है। तो प्रोटिस्टा में कुछ जीवधारियों में कोशिका भित्ति पाया जाता है और कुछ में नहीं पाया जाता। जिनमें कोशिका भित्ति सेलवाल पाया जाता है वे किसकी बनी होती हैं? सेलुलोज की बनी होती हैं। इनमें प्रचलन हेतु क्या पाया जाता है? रोमाभ, रोमाभ मीन पक्षमाभ, सिलिया, कसाब, फ्लैजेला, ये सब क्या है? पक्षमाभ, कसाब, ये सब क्या हैं? इन जीवधारियों के प्रचलन अंग हैं। पादाभ मीन्स इसे कहते हैं कूटपाद, स्यूडोपोडिया पाए जाते हैं। जैसे देखिए सिलिया पाया जाता है पैरामीशियम में, फ्लैजेला पाया जाता है किसमें? यूग्लीना ट्रिपेनोसोमा में। पादाभ या कूटपाद कहाँ पाया जाता है? स्यूडोपोडिया अमीबा में पाया जाता है। ए स्वपोषी ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक मीन्स क्या हुआ? इसमें कुछ ऐसे जीवधारी हैं जो क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन खुद बनाते हैं, उन्हें हम कहते हैं स्वपोषी। परपोषी पैरासाइट मीन्स जो दूसरे जीवधारियों पर क्या होते हैं, निर्भर रहते हैं और उनसे अपना भोजन प्राप्त रोग फैलाते हैं। मृतोपजीवी कौन होता है? सेप्रोजोइक या सेप्रोफाइट, जो सड़े गले पदार्थों से भोजन प्राप्त करते हैं, क्या होते हैं? मृतोपजीवी। तो स्वपोषी जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन खुद बनाते हैं, जैसे ऑटोट्रॉफिक हैं, उन्हें हम ऑटोट्रॉफिक कहते हैं, जैसे यूग्लीना हुआ, क्राइसोफाइट, ये सब हैं। परजीवी पैरासाइट जैसे एंटीमीबा हिस्टोलिटिका, प्लाज्मोडियम, ये सब क्या है? परजीवी हैं। मृतोपजीवी बहुत से क्या होते हैं? मृतोपजीवी होते हैं, जो सड़े गले पदार्थों से भोजन प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट है प्रजनन अलैंगिक एसेक्सुअल, माने कोशिका के खुद विभाजन द्वारा, एवं लैंगिक सेक्सुअल दोनों प्रकार से होता है, अर्थात प्रजनन अलैंगिक भी होता है और लैंगिक भी होता है। आगे है जगत प्रोटिस्टा का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ किंगडम प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा को उनके पोषण के आधार पर मुख्य रूप से तीन समूह में बांटा गया है।
पहला क्या है? प्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्टा, अर्थात वे प्रोटिस्टा जो क्या करते हैं? प्रकाश संश्लेषण करते हैं। दूसरा है कवक संप्रोटिस्टा, जो कैसे होते हैं? फफूंदी के समान होते हैं और अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते। और दूसरे क्या है? जंतु संप्रोटिस्टा, जो एनिमल की तरह होते हैं और वे भी अपना भोजन नहीं बनाते। आगे है प्रकाश संश्लेषी जो प्रोटिस्टा हैं वे तीन प्रकार के हैं। कौन कौन? पहला है क्राइसोफाइट, इसमें आता है डाइटम डेस्मिड। दूसरा है डायनोफ्लैजिलेट, क्या लिखा है? डायनोफ्लैजिलेट्स। और तीसरा है यूग्लीनाइड। अब इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। जो कवक संप्रोटिस्टा हैं दो प्रकार के होते हैं, एक कोशिकीय भी होते हैं और अकोशिकीय होते हैं, मीन्स अकोशिकीय और कोशिकीय। जो जंतु संप्रोटिस्टा हैं वे चार प्रकार के हैं, इसे हम प्रोटोजोआ भी कहते हैं। जंतु सम प्रोटिस्टा को क्या कहते हैं हम? प्रोटोजोआ भी कहते हैं। जैसे इसमें क्या है? सार्कोडिना, इसमें अमीबा आता है, जू फ्लैजिलेट, इसमें ट्रिपैनोसोमा आता है, सीलिएट, इसमें आता है पैरामीशियम, और स्पोरोजोआ, इसमें आता है मोनोसिस्टिस प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, जो क्या करता है? मलेरिया रोग फैलाता है। अब इसके बारे में हम विस्तार से आगे पढ़ेंगे एक एक करके। तो पहला है क्राइसोफाइटा। अभी देखिए यहाँ पे हमने क्राइसोफाइटा पढ़ा था, उसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो क्राइसोफाइटा, तो क्राइसोफाइट क्या होते हैं? ये इस समूह के अंतर्गत डायटम, डायटोमेसिस राग बनता है, उस वो होता है, डायटम आते हैं और सुनहरे शैवाल डेस्मिड आते हैं। ये कहाँ पाए जाते हैं? ये स्वच्छ जल एवं समुद्र दोनों में पाए जाते हैं। डायटम की कोशिका भित्ति कैसे होती है? साबुनदानी। इस साबुनदानी में दो पार्ट होता है, वैसे इसमें क्या होते हैं? साबुनदानी की तरह दो कवच बनाती है और इस कवच में क्या होता है? इसमें सिलिका पाई जाती है। इसके मृत्यु से बने मृदा को क्या कहते हैं? डायटमी मृदा, डायटोमेसियस अर्थ या डायटोमेसियस सॉयल कहते हैं।
इस मृदा का उपयोग किस काम में किया जाता है? पेंट, वार्निश, पॉलिश, तेलों व सिरप के निस्यंदन माने सफाई में, फिल्ट्रेशन में, तथा अग्निरोधी सतह। अग्निरोधी सतह माने होता है फायर प्रूफ सरफेस, इस पर ताप का प्रभाव नहीं पड़ता। बनाने में अग्निशोधी सतह जहाँ होते हैं भट्टियाँ, भट्टियाँ बनाने में होता है। जैसे बच्चों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा मेटलर्जी, धातुकर्म, तो धातुकर्म में जो भट्टियाँ होती हैं वे अग्निरोधी सतह की बनी होती हैं। केमिस्ट्री के धातुकर्म में आप पढ़ेंगे भट्टियाँ, तो भट्टियाँ क्या होती हैं? अग्निरोधी सतह फायर प्रूफ सरफेस की बनी होती हैं, के बनाने में प्रयोग किया जाता है। किसका? डायटमी मृदा का प्रयोग, जो डायटम के बने होते हैं। इसके एक उदाहरण दिया गया है यहाँ पे पेन्नुलेरिया विरिडिस और यूनेसिया। यहाँ पर देखिए ये डायटम है। अब डायटम विरिडिस यहाँ पे, यहाँ पेन्नुलेरिया विरिडिस यहाँ दिया गया है। डायटम एक प्रकार क्या है? डायटम है। तो डायटम में जैसे कहते हैं सामुदानी की तरह से क्या होते हैं, इसमें दो पार्ट होते हैं, दो कवच होते हैं। जैसे दो कवच बना हुआ है, एक पोलर नॉड्यूल ऊपर की तरफ है, दोनों तरफ क्या होते हैं, ध्रुवीय गुच्छे पाए जाते हैं, गांठ पाई जाते हैं, ध्रुवीय गांठ। ये क्या है, बीच में एक गांठ पाया जाता है और ये क्या है, सेलवाल है। तो सेलवाल की रचना कैसे होती है, समुदानी के कवच के समान होती है। तो उदाहरण के रूप में एक डायटम पेन्नुलेरिया विरिडिस यहाँ दिया गया है। आगे है दूसरा डायनोफ्लैजिलेट। तो जो डायनोफ्लैजिलेट क्या होते हैं, ये समुद्री एक कोशिकीय जीवधारी हैं और क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं। इनकी जो कोशिका भित्ति होती है काफ़ी कठोर होती है। ये जीवधारी समुद्री एवं प्रकाश संश्लेषी होते हैं। ये पीले, हरे, नीले या लाल रंग के होते हैं। इनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, सेलुलोज की कड़ी पट्टिकाओं की बनी होती है। अब यहाँ पर देखिए ये चीज़ यहाँ पे दिया गया है गोनिया एक गोनिया लैक्स। तो गोनिया लैक्स में देखिए कि इनकी जो कोशिका भित्ति है ये किसकी बनी होती है, सेलुलोज की कड़ी पट्टिकाओं की। और इसमें क्या पाए जाते हैं, दो कसाब मीन्स फ्लैजेला पाए जाते हैं। एक इस तरह से लंबवत है और एक क्या है, अनुप्रस्थ है। अर्थात कोशिका भित्ति क्या होती है, कठोर सेलवाल की बनी होती है। <clears throat> ये है डायनोफ्लैजिलेट कौन, गोनिया लैक्स, इसके बारे में पढ़ रहे हैं अभी।
तो इनमें दो कसाब पाए जाते हैं। एक लक्षण क्या है इनकी? कोशिका भित्ति सेलुलोज की कड़ी पट्टिकाओं की बनी होती है। इनमें दो कसाब फ्लैजेला पाए जाते हैं, एक लंबवत दूसरा अनुप्रस्थ। अभी सब बच्चे यहाँ पे पढ़ ही रहे हैं। इनकी संख्या बढ़, जब समुद्र में इनकी संख्या क्या होती है, बढ़ जाती है, तो समुद्री जल लाल दिखने लगता है और इसमें से विषैला पदार्थ निकलता है। इनसे निकले विष से समुद्री जीव मर जाते हैं, क्योंकि इनसे क्या होता है, विषैला पदार्थ निकलता है। इस कारण से समुद्री जीव क्या होते हैं, मर जाते हैं। जैसे गोनियालैक्स, सिरेसियम, जिम्नोडिनियम। तो यहाँ पर गोनियालैक्स के बारे में दिया गया है। ये भाई, तो ये है डायटम और ये है डायनोफ्लैजिलेट। ये दो उदाहरण दिया गया है यहाँ। आगे है तीसरा यूग्लीनाइड। यूग्लीनाइड का उदाहरण कौन है? यूग्लीना है। तो यहाँ पर देखिए यूग्लीना के बारे में दिया गया है। और जो यूग्लीना है यहाँ पर उदाहरण किसका है? यूग्लीना विरिडिस का उदाहरण है। जो यूग्लीना है इसकी विशेषता क्या होता है कि ये प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण द्वारा क्या करता है, अपना भोजन खुद बनाता है। और जब प्रकाश नहीं होता तो ये क्या होता है, मृतोपजीवी की तरह से रहता है। ये देखिए इसमें क्या है, दो फ्लैजेला पाए जाते हैं, <clears throat> एक छोटा और एक बड़ा। एक कसाबिका मीन्स फ्लैजेला पाए जाते हैं। आगे देखिए बाहरी सिरे पर क्या है, अगले सिरे पर कोशिका मुख साइटोस्टोम है। यहाँ पर एक अंधबिंदु है, स्टिग्मा स्पॉट के रूप में, संकुचनशील धानी छोटा सा है। ये जो रचना बनी है मुख की तरह से, इसे कहते हैं रिजर्वायर। इसमें क्या है, यूग्लीना हरे रंग का होता है और बहुत सारे क्रोमेटोफोर पाए जाते हैं, जिसके नाते क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण द्वारा बना भोजन स्वयं बनाते हैं। इसी के नाते यूग्लीना को पौधों में भी रखा गया था। क्यों? क्योंकि जैसे पौधों की तरह से क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण द्वारा बना भोजन खुद बनाता है। इसलिए यूग्लीना जंतुओं में भी आता है और पौधों में भी आता है। इसलिए इसे क्या रखा गया, प्रोटिस्टा में रखा गया। अर्थात जंतु के समान भी है और पौधे के समान है, लेकिन इसमें पौधे के समान क्रोमेटोफोर या क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट। लेकिन जंतुओं का लक्षण कैसे है, क्योंकि इसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। तो कोशिका भित्ति का ना पाया जाना जंतुओं का लक्षण है और क्रोमेटोफोर या क्लोरोप्लास्ट का पाया जाना किसका लक्षण है, पौधों का लक्षण है। इसलिए जंतु के समान भी होता है और पौधे के समान भी होता है। यहाँ पर देखिए पैरालमाइलन बॉडीज हैं जो क्या करते हैं, भोजन का संग्रह करते हैं मंड के रूप में। इस पर बहुत सारी सी धारियाँ पाई जाती हैं।
ये केंद्रक है और ये पेलिकल माने इसका जो बाहरी आवरण है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसे हम क्या कहते हैं? पेलिकल कहते हैं। ये है यूग्लीना। इसका लक्षण क्या है? देखिए, यूग्लीना का शरीर तर्क रूपी स्पिंडल शेप होता है। कैसे होता है? यूग्लीना का शरीर तर्क रूपी स्पिंडल शेप होता है। इनका शरीर प्रोटीन युक्त पदार्थ की परत पेलिकल से घिरा रहता है। इसमें दो कसाब पाए जाते हैं, एक छोटा और दूसरा बड़ा या लंबा। नेक्स्ट है, ये प्रकाश संश्लेषी फोटोसिंथेटिक जीवधारी हैं, क्योंकि क्या करते हैं? प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं। इनमें क्रोमेटोफोर क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, जिसमें क्या होता है? क्लोरोफिल पाया जाता है। इन भोजन क्या होता है? मंड के रूप में पैरामाइलिन बॉडी में संचित होता है। इसका उदाहरण क्या है? यूग्लीना विरिडिस। अभी सब बच्चे इसको देख रहे थे। अर्थात ये स्वपोषी भी होते हैं और मृतोपजीवी भी होते हैं। अर्थात प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण करेंगे और जब प्रकाश नहीं होगा तो क्या होगा? ये मृतोपजीवी जीवन व्यतीत करते हैं। इसलिए इनको कहा जाता है जंतुओं और पौधों के बीच की कड़ी। नेक्स्ट है कवक संप्रोटिस्टा या अवपंक कवक, फंजाई लाइक प्रोटिस्टा या स्लाइम मोल्ड। ये जो कवक संप्रोटिस्टा कैसे होते हैं? कवक अवपंक कवक मृतपोषी प्रोटिस्टा हैं जो कहाँ पाए जाते हैं? सड़ती हुई टहनियों पत्तियों पर पाई जाती हैं। इनमें पर्णहरिम क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता। तो क्लोरोप्लास्ट के ना पाए जाने के कारण से क्या होते हैं? कवक के समान होते हैं। इनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती और क्योंकि मृतपोषी होते हैं तो मृतपोषी होना और पर्णहरिम का ना पाया जाना फफूंदी अर्थात कवकों का लक्षण है। इसलिए क्या होते हैं? कवक के समान, क्योंकि मृतपोषी हैं और क्या है? इनमें पर्णहरिम नहीं पाया जाता, इनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। इसलिए इसमें देखिए अनुकूल परिस्थिति में ये समूह में समूह के रूप में क्या बनाते हैं? प्लाज्मोडियम बनाते हैं, क्योंकि कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती तो बहुत सारे क्या होते हैं? अपंकवक इकट्ठे होकर के एक समूह बना लेते हैं। इसे क्या कहते हैं हम? प्लाज्मोडियम कहते हैं, जो क्या है? जीवद्रव्य के समूह से बनता है। प्रतिकूल परिस्थिति में बीजाणुयुक्त फलन का जब परिस्थितियाँ प्रतिकूल होती क्या बनता है इसमें? बीजाणुयुक्त फलनकाय स्पोरस फ्रूटिंग बॉडी बन जाता है इसे कड़ा सा, जो क्या करता है इसे प्रतिकूल परिस्थिति से बचाता है। कौन? बीजाणुयुक्त फलनकाय स्पोरस फ्रूटिंग बॉडी जो ऐसे गोलाकार होता है, वो क्या करता है इसको? प्रतिकूल परिस्थिति से बचाता है। इसमें बीजाणु स्पोर बन, बनते हैं। क्या पाया जाता है इसमें? बीजाणु स्पोर पाया जाता है। स्पोर क्या होता है? जैसे देखा होगा कि जगह जगह जैसे पावरोटी हाथ को भिगो के रख दीजिए तो कुछ दिन उसमें फफूंदी लग जाती है, जैसे सड़ने लगता है। क्यों? क्योंकि वातावरण में बहुत सारे क्या पाए जाते हैं? बीजाणु पाए जाते हैं। बीजाणु का छोटे छोटे रचनाएं पाई जाती हैं। जैसे इसका उदाहरण क्या है? फाइसेरम डाइडिनियम। ये क्या करते हैं? कौन? कवक संप्रोटिस्टा या अवपंक कवक क्या करते हैं? एक कार्बनिक पदार्थों का अपघटन करते हैं। यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है इसका, फाइसेरम का। देखिए फाइसेरम क्या होता इसमें, क्योंकि कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, तो कोशिका झिल्ली पाई जाती, कभी कोई झिल्ली भी नहीं पाई जाती। ये कोशिका द्रव्य है और इसमें बहुत सारे क्या हैं? केंद्रक हैं। ये कार्बनिक पदार्थों पर लकड़ियों को, पत्तियों को नष्ट कर देते हैं। इस प्रकार से क्या करते हैं? कार्बनिक पदार्थों का अपघटन करते हैं। आगे है प्रोटोजोन प्रोटिस्ट या प्रोटोजोआ। Protozoan protist, protozoan protist या इसे क्या कहते हैं? दूसरा नाम क्या है इसका? प्रोटोजोआ। इसका लक्षण इसमें क्या आता है? अमीबा, पैरामीशियम, ट्रिपैनोसोमा, ये सब क्या है? इसके उदाहरण हैं। अब इसके बारे में हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। इसमें देखिए इनका शरीर एक कोश की सुकेंद्र की मीन्स यूकैरियोटिक होता है, अर्थात केंद्रक विकसित होता है। ये जंतु सम एनिमल लाइक प्रोटिस्ट हैं। क्यों? क्योंकि इसमें किसी भी प्राणी में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता। तो जो प्रोटोजोन प्रोटिस्ट है इसमें क्या है? कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता, इसलिए क्या है? जंतु के समान है। ये जंतु सम एनिमल लाइक प्रोटिस्ट हैं। इनमें प्रचलन अनेक प्रकार से होता है, विस्तार से पढ़ेंगे। सिलिया द्वारा, फ्लैजेला द्वारा, कूटपाद द्वारा। इसमें क्या होता है? गति या प्रचलन पाया जाता है। ये स्वतंत्र जीवी माने ये स्वतंत्र जीवी होते हैं, अर्थात स्वच्छ जल में या समुद्री जल में, नदी, तालाब, पोखरे में स्वतंत्र रूप से पाए जाते हैं। कुछ परजीवी होते हैं जो क्या करते हैं? रोग फैलाते हैं, और कुछ क्या होते हैं? मृतोपजीवी होते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, इनके शरीर में जल की मात्रा का नियंत्रण के लिए क्या होता है? संकुचनशील रिक्तिका कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाया जाता है। जो क्या कर, जो जलीय जीवधारी हैं उसके शरीर में जल की मात्रा का नियंत्रण करता है कौन? जल की मात्रा के नियंत्रण के लिए प्रोटिस्टा के ऐसे प्राणी जो जल में पाए जाते हैं, संकुचनशील रिक्तिका पाई जाती है। इनमें केंद्रक या दो या कई पाए जाते हैं। अब आगे है प्रोटिस्टा का वर्गीकरण। तो प्रोटिस्टा को देखिए चार वर्गों में बांटा गया है। तो ऐसे लिख लेंगे प्रोटोजोआ या प्रोटिस्टा, और इसमें देखिए चार वर्ग हैं। सार्कोडाइना, इसे राइजोपोडा कहते हैं। किताब में क्या लिखा है? अमीबीय प्रोटोजोआ। दूसरा क्या है? सिलिएटा। किताब में क्या लिखा है? पच्छमाभ प्रोटोजोआ। तीसरा क्या है? मैस्टिगोफोरा। किताब में क्या लिखा है? कसाभी प्रोटोजोआ और स्पोरोजोआ। तो ध्यान दीजिए, जो प्रोटिस्टा या प्रोटोजोआ हैं, वे ये जो प्रोटोजोआ हैं, जो प्रोटोजोन प्रोटिस्ट हैं उसे प्रोटोजोआ भी कहते हैं। तो प्रोटोजोन प्रोटिस्ट या प्रोटोजोआ में सार पहला वर्ग है सार्कोडाइना, नंबर दो सिलिएटा, नंबर तीन मास्टिगोफोरा, नंबर चार स्पोरोजोआ। अब एक एक करके हम इसका अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हेडिंग डालेंगे हम, पहला सार्कोडाइना अमीबीय प्रोटोजोआ। तो अमीबी प्रोटोजोआ के बारे में अध्ययन करने के पहले हम देख लें कि अमीबा की संरचना कैसी होती है। ये देखिए अमीबा है, तो अमीबा का आकार क्या होता है? अनियमित होता है। इसका शरीर जो प्रोटोप्लाज्म द्वारा घिरा रहता है, इसे क्या कहते हैं हम? इस, इसका शरीर में क्या होता है? बाहर की तरफ प्लाज्मा लेमा या प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाया जाता है। ये है जीवद्रव्य इसका। इसके जीवद्रव्य के दो पार्ट होते हैं। पहला क्या है? बाह्य द्रव्य एक्टोप्लाज्म और भीतरी का क्या? अंतःप्लाज्म या एंडोप्लाज्म। इसमें जो प्रसरण अंग है इसे क्या कहते हैं हम? कूटपाद या पादाभ या स्यूडोपोडिया। इसमें देखिए जगह जगह क्या होती हैं? जल रिक्तिकाएं पाई जाती हैं। जगह जगह क्या होते हैं? खाद्य रिक्तिकाएं पाई जाती हैं, इसमें भोजन संग्रह रहता है, केंद्रक पाया जाता है। और यहाँ पे संकुचनशील रिक्तिका भी पढ़ रहे थे हम। जलीय जीवधारियों में क्या पाया जाता है? संकुचनशील रिक्तिका। जो प्रोटोजोआ के जलीय जीवधारियों में क्या पाया जाता है? संकुचनशील रिक्तिका, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाया जाता है। ये क्या करता है? इस प्रोटोजोआ या अमीबा के शरीर में जल की मात्रा पर नियंत्रण करता है।
यह है अमीबा प्रोटियस, अमीबा। अब है यहाँ पे सार्कोडाइना, अमीबीय प्रोटोजोआ। ये स्वच्छ जल, समुद्री जल, नम भूमि पर या परजीवी के रूप में होते हैं। इनमें प्रचलन कूटपाद या पादाभ स्यूडोपोडिया द्वारा होता है। इनके शरीर का आकार परिवर्तनशील, चेंजिंग होता है, चेंज परिवर्तन होते रहता है। इनके शरीर के आकार में परिवर्तन होता रहता है। इस प्रकार से इनका शरीर का आकार परिवर्तनशील होता है। जैसे क्या है, अमीबा प्रोटियस कहाँ पाया जाता है? स्वच्छ जल में पाया जाता है। एंटमीबा हिस्टोलिटिका ये आंतों में पाया जाता है। आ, आंत में परजीवी होता है और क्या होता है इससे? खूनी पेचिश होता है। जब जल स्वच्छ नहीं होता, जो लोग गंदे जल को पीते हैं या प्रदूषित जल को पीते हैं, उनमें क्या हो जाता है? पेचिश हो जाता है। तो अशुद्ध जल से क्या होता है? आंत खूनी पेचिश पाया जाता है। या दूसरे का जूठा भोजन करने से या कपड़ा आदि खाने से क्या हो जाता है? आंत में घाव हो जाता है और खूनी पेचिश पड़ने लगता है। किसके द्वारा? एंटमीबा हिस्टोलिटिका द्वारा। दूसरा है सिलिएटा, पक्षमाभि प्रोटोजोआ। इसका उदाहरण क्या है? पैरामीशियम। अभी आगे हम पढ़ेंगे। अब देखिए पैरामीशियम को देख लीजिए, ये है पैरामीशियम, ठीक है, इसका नाम है पैरामीशियम कॉडेटम। अब जो पैरामीशियम के शरीर है लगभग चप्पल की तरह से होता है। इस चारों ओर से क्या है? पेलिकल नामक कठोर आवरण से घिरा रहता है। इसके चारों ओर क्या पाए जाते हैं? किनारे के चारों तरफ पक्षमाभ पाए जाते हैं। इसके पूरे शरीर पर क्या पाए जाते हैं? पक्षमाभ सिलिया पाया जाता है। इस ये क्या है सिलिया? इसके प्रचलन अंग हैं। इनमें देखिए जगह जगह खाद्य रिक्तिकाएँ पाई जाती हैं। यहाँ पर एक रचना बनती है, इसे कहा, ठीक ना, ये क्या करता है? भोजन को ग्रहण करने में सहायता करता है। यह मुखाग्र गुहिका, यहाँ पे कोश का मुख पाया जाता है। इससे जब पानी की धारा के साथ साथ भोजन इसमें प्रवेश करता है और यहाँ के क्या बना लेता है? खाद्य रिक्तिका बना लेता है। यहाँ पर देखिए केंद्रक दो प्रकार के होते हैं। एक होता है गुरु केंद्रक जो सेम के बीज की तरह से है। सेम के बीज के समान क्या होता है? गुरु केंद्रक होता है। गुरु केंद्रक क्या? माइक्रोन्यूक्लियस। और दूसरा क्या होता है? लघु केंद्रक क्या? माइक्रोन्यूक्लियस। तो गुरु केंद्रक इसमें होने वाली जैविक क्रियाओं पर नियंत्रण करता है और लघु केंद्रक क्या करता है? प्रजनन में सहायता करता है।
ये अंतःद्रव्य है। और देखिए पैरामीशियम में दो संकुचनशील धानी कंट्रैक्टाइल वैक्यूल पाया जाता है, एक अगले सिरे पर, यहाँ पर देखिए ये भी क्या है, संकुचनशील धानी कंट्रैक्टाइल वैक्यूल है, और पिछले सिरे पर यहाँ पर पाया जाता है संकुचनशील धानी या कंट्रैक्टाइल वैक्यूल। इस प्रकार से देखा जाए तो पैरामीशियम में मुख्यतः दो क्या होते हैं, संकुचनशील धानी पाए जाते हैं, एक अगले सिरे पर यहाँ पर और एक यहाँ पर पाया जाता है पिछले सिरे पर। इसमें मुख्य लक्षण क्या है कि पैरामीशियम में प्रचलन सिलिया द्वारा होता है, इनका आकार निश्चित होता है। इसमें क्या होते हैं, दो केंद्रक पाए जाते हैं, गुरु केंद्रक और लघु केंद्रक। और पैरामीशियम में संकुचनशील धानी कितने होती हैं, दो, एक अगले सिरे पर और एक पिछले सिरे पर। यहाँ पे जो सिलिया होती है पिछले सिरे पर थोड़ा बड़ी हो जाती है। सिलिएटा या पछमा प्रोटोजोआ का लक्षण देख लीजिए, ये जलीय अत्यंत सक्रिय प्रोटोजोआ हैं। इनमें प्रचलन कैसे होता है, पछमाप सिलिया द्वारा होता है। इनके शरीर का आकार निश्चित एवं चप्पल नुमा होता है, सब बच्चे भी देख ही चुके हैं। इसमें दो केंद्रक पाया जाता है, एक गुरु केंद्रक और एक लघु केंद्रक। इसमें संकुचनशील रिक्तिका भी दो होती है, एक अगले सिरे पर और एक पिछले सिरे पर। इसका उदाहरण क्या है, पैरामीशियम कॉर्डेटम, एक बैलेंटिडियम है, वो भी इसका उदाहरण है। तीसरा है मैस्टिगोफोरा फ्लैजिलेटा। इसका नाम मैस्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा क्यों है, क्योंकि ये फ्लैजेला मीन्स कसाब द्वारा प्रचलन करता है। इसे हम कसाभी प्रोटोजोआ, किताब में कसाभी प्रोटोजोआ लिखा हुआ है। किसको, मैस्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा को। क्यों, क्योंकि क्या करता है, कसाबिकाओं द्वारा प्रचलन करता है। अब इसके बारे में हम देखे पढ़ेंगे। ये है इसका उदाहरण किसका, कसाभी प्रोटोजोआ या मैस्टिगोफोरा का उदाहरण क्या है, ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंसी, ऐसे लेस्मानिया, ये सब क्या है, इसके उदाहरण हैं। यहाँ पर देख इसमें भी देखिए क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, लेकिन इसमें कसाबिका पाया जाता है और केंद्रक पाए जाते हैं। प्राय क्या होते हैं, परजीवी होते हैं। कसाबिका तो यूग्लीना में भी पाया जाता है, लेकिन यूग्लीना में क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाता है। इसमें भी कसाब पाया जाता है, लेकिन इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता। इसका लक्षण देख लीजिए क्या है, इसमें प्रचलन एक या एक से अधिक कसाभिकाओं द्वारा होता है। ये स्वतंत्र जीवी या परजीवी होते हैं। ये नंबर देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट ये है, इनमें प्रचलन एक या एक से अधिक कशाभिकाओं द्वारा होता है। यह है दूसरा पॉइंट। ये स्वतंत्र जीवी या परजीवी पैरासाइट होते हैं। और तीसरा पॉइंट मेन क्या है, इनके शरीर का आकार निश्चित होता है। और जैसे उदाहरण क्या है, ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंसी, इसके द्वारा क्या होता है, स्लीपिंग सिकनेस नाम की बीमारी है, अफ्रीकी देशों में पाया जाता है विशेष रूप से। इसके द्वारा क्या होता है, अफ्रीकी निद्रा रोग, अफ्रीकी स्लीपिंग सिकनेस नाम की बीमारी किससे होती है, ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंसी से होती है। और एक और मेन उदाहरण है, उसका नाम लिस्मानिया डोनोवानी। इससे क्या फैलता है, कालाजार नाम का रोग फैलता है, शरीर में बहुत ज़्यादा बुखार हो जाता है। नेक्स्ट है स्पोरोजोआ वर्ग, स्पोरोजोआ। स्पोरोजोआ के एक उदाहरण यहाँ पे दिया गया है मोनोसिस्टिस का। ऐसे मोनोसिस्टिस, प्लाज्मोडियम क्या हैं, स्पोरोजोआ के उदाहरण हैं। इसमें प्रचलन अंग नहीं पाया जाता। इसका देखिए केंद्रक है और एक कोशिका द्रव्य है। ये प्रायः परजीवी, ये परजीवी होते हैं। क्या स्पोरा, स्पोरोजोआ वर्ग के सभी प्राणी क्या होते हैं, परजीवी होते हैं। देखिए स्पोरोजोआ हेडिंग डालेंगे, लिखेंगे इस वर्ग के सभी जीव परजीवी होते हैं और ये दूसरे जीवधारियों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। ये अंतः परजीवी इंडो पैरासाइट प्रोटोजोआ हैं। इसलिए इसमें क्या होता है, इसमें प्रचलनांग एवं संकुचनशील रिक्तिका नहीं पाई जाती, क्योंकि ये परजीवी होते हैं इसलिए इसमें प्रचलन नहीं पाया जाता है, लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स। और क्योंकि ये जल में नहीं पाए जाते इसलिए इसमें क्या है, संकुचनशील रिक्तिका भी नहीं पाई जाती। इसका उदाहरण देखिए क्या है, मोनोसिस्टिस, ये मोनोसिस्टिस है। प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, तो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स पर थोड़ा पढ़ें। जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है यह क्या है, मलेरिया परजीवी है और मनुष्य में मलेरिया रोग फैलाता है। जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स होता है मादा एनोफिलीज मच्छर के लार में पाया जाता है। कौन? प्लाज्मोडियम वाइवेक्स मुख्य रूप से मादा एनाफिलीज मच्छर के लार में पाया जाता है। जब मादा एनाफिलीज मच्छर किसी मनुष्य को काटती है तो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स का स्पोरोजोइट, कौन? प्लाज्मोडियम वाइवेक्स का स्पोरोजोइट क्या करता है, मनुष्य के रक्त में चला जाता है और रक्त में जा कर के फिर रक्त से यकृत लीवर में जाता है, फिर रक्त में आ जाता है, रक्त कोशिकाओं को नष्ट करने लगता है और रक्त कोशिकाओं को नष्ट करते करते विषैला पदार्थ बनाता है और उस विषैले पदार्थ के कारण मनुष्य में क्या हो जाता है, मलेरिया रोग फैलता है। इसमें क्या होता है, जूड़ी बुखार होता है। पहले बहुत ज़्यादा ठंड लगेगी और फिर क्या होगा, बहुत तेज बुखार होगा। इस प्रकार से क्या होता है, बुखार होगा फिर ठंड होगा, बुखार होगा ठंड होगा। इस प्रकार से क्या कहते हैं, मलेरिया कहते हैं ऐसे रोग को। That's is all, thanks.